Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea Limited. तो फ्रेंड्स, Vodafone Idea के बारे में जितने भी प्रेडिक्शन हमने किए थे पिछले आ, कुछ मंथ्स में, वो सारे हमें जो है करेक्ट होते हुए दिखे थे। और जो गिरावट भी अभी चल रही है वो भी हमारे डिस्कशन के हिसाब से, हमारे एनालिसिस के हिसाब से करेक्ट है और एक्सपेक्टेड है। तो जो हमारे पुराने व्यूअर्स है वो सब जानते हैं, लेकिन जो भी हमारे नए व्यूअर्स है जिनको Vodafone Idea के बारे में जो डिटेल्स हमने डिस्कस करी थी उनको मैं इस वीडियो में शॉर्ट में बता दूंगा। उससे पहले फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन आपको जो है बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट Vodafone Idea के बारे में मिलते ही रहेंगे, जिससे आपको बाय और सेल में जो है बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी मेरे वीडियोस के references. So please friends subscribe कीजिए, इससे मुझे भी बहुत बड़ी हेल्प होगी और मोटिवेशन मिलेगा ताकि मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप लोगों तक पहुंचाता रहूं। तो फ्रेंड्स, जब Vodafone Idea का शेयर पिछले वन ईयर में 4.55 पे था और वहाँ से रैली स्टार्ट होके ऑलमोस्ट फाइव रुपीज़ सिक्स रुपीज़ तक आई थी, तब मैंने बोला था कि हम Vodafone Idea को अब बाय कर सकते हैं और ये बहुत अच्छी रैली जो है आगे हमें जा, जाने को जो है देगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे मैंने बाय का बोला था ड्यूरिंग अगस्त मंथ और यहाँ पे आप देख सकते हो 16.80 का जो हाई है ये इसने दिसंबर में बनाया था। तो फ्रेंड जस जैसे ही इसने 15.60, 15.80 का प्राइस क्रॉस किया था, जो कि बहुत स्पीड में किया था, मैंने उसी टाइम बोला था कि हमें यहाँ पे अभी जो भी इन्वेस्टर्स हैं हमारे, शायद यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। वो रैली भी क्यों आई थी उसके बारे में भी सारे अपडेट हमने डिस्कस करे थे कि क्यों इतनी अच्छी रैली आ रही है, क्या डिसीजन Vodafone Idea जो है ले रहा है और उसके बाद जो है हम प्रॉफिट बुक क्यों कर सकते हैं वो भी मैंने एक्सप्लेन किया था। और उसके बाद जो है मैंने बोला था कि 16.80 के बाद जो है जो भी मार्केट्स में टारगेट बताए जा रहे थे 20, 25, 21, 22 के, वो पॉसिबल नहीं है, वहाँ से नीचे ये शेयर जो है आएगा, ये मैंने बोला था और आया। तो फ्रेंड्स, इसका मतलब ऐसा है क्या कि ये 20, 22, 25 तक फिर से नहीं जा सकता है? नहीं फ्रेंड्स, ये शेयर बहुत ही ज़्यादा अच्छी रैली देने वाला है फ्यूचर में। ये share one of the multibagger share रहेगा फ्रेंड्स आने वाले पाँच सालों में, तीन सालों में। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ? क्योंकि जो है रैली जब आई थी तो Vodafone Idea के बहुत सारे डिसीजंस आए थे जो बिजनेस को स्ट्रॉन्ग करने में आए थे। Vodafone Idea स्ट्रेस में थी, हमें पता है, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल स्ट्रेस था इस कंपनी के ऊपर, जो कि गवर्नमेंट ने जो रिलीफ प्लान्स लाए उससे रिलीज हो गया।
और रिसेंटली जो अपडेट था, जैसे कि गवर्नमेंट अभी जो है Vodafone Idea में स्टेक लेगी as a four year moratorium और स्पेक्ट्रम फीस चार्जेस एक्सेट्रा उसके लिए, तो Vodafone Idea को straight away in other words हम बोल सकते हैं कि चार साल का चांस मिला है कि उन्हें खुद को मार्केट में एस्टेब्लिश करना है और बहुत अच्छे से जो है ग्रो करना है। चार साल का टाइम बहुत बड़ा टाइम होता है फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट वहाँ पे जो है 16 प्लस क्वार्टर्स जो है इन्वॉल्व होंगे और उसमें जो है Vodafone Idea को इम्प्रूवमेंट दिखाना है। और गवर्नमेंट की तरफ से तो अभी इनको फुल सपोर्ट मिल चुका है, अभी गवर्नमेंट भी इनके जो है स्टेक होल्डर रहेंगे। दो कंपनी ही पूरी तरीके से चलाएगी इस कंपनी को, यानी प्रमोटर ग्रुप, गवर्नमेंट सिर्फ स्टेक ही होल्ड करने वाली, ये भी जो वोडाफोन के सीईओ है उन्होंने मेंशन कर दिया है। तो लॉन्ग रन में बहुत पोटेंशियल है, लेकिन रिसेंटली गिरावट क्यों देखने को मिली वो अब हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आप, जब ये शेयर बहुत अच्छी ऊंचाइयों पे था तो मैंने बोला था कि बहुत से ऐसे इन्वेस्टर्स रहेंगे जिन्होंने सिक्स रुपीज़, फोर रुपीज़ या सेवन रुपीज़, एट रुपीज़ पे ये शेयर को बाय किया था। तो वो जो इन्वेस्टर्स थे, कुछ इन्वेस्टर्स मोर देन 200, 150% का जो है प्रॉफिट बुक करके बैठे थे, तो उसके वजह से थोड़ा सेलिंग प्रेशर आया। और उसके बाद जो है Vodafone Idea की जो रियल पिक्चर है फ्रेंड्स, जैसे मैंने बोला था डिसीजंस बहुत अच्छे लिए थे Vodafone Idea ने, लेकिन ग्राउंड लेवल पे जो वर्क था वोडाफोन का वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ था। प्लान्स बहुत अच्छे थे, अपडेट्स बहुत अच्छे थे, लेकिन ग्राउंड रियलिटी कुछ अलग थी उन अपडेट्स और उन डिसीजन के हिसाब से। तो ग्राउंड रियलिटी एकदम क्लियर है फ्रेंड्स, Vodafone Idea को बहुत अच्छे फंड की ज़रूरत है इंडियन मार्केट में एस्टेब्लिश होने के लिए और ग्रो होने के लिए। उनका ज़्यादातर जो होप्स है अभी 5G technology से रिलेटेड है, उनको 5G में पैसा लगाने के लिए जो है बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट लगेगी, उसके लिए उन्होंने अप्रूवल्स भी लेके रखे हैं प्रमोटर ग्रुप से भी और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के रूल से भी। तो बस अभी वो जो है डायरेक्ट इन्वेस्टर को जो है ढूंढ रहे हैं। अगर उन्हें कोई भी डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मिलती है फॉरेन से या फिर प्रमोटर ग्रुप भी डिसाइड करता है, यानी आदित्य बिरला ग्रुप या वोडाफोन की कोर बिजनेस टीम अगर कुछ भी पैसा इसमें इन्वेस्ट करती है तो 5G technology को जो है बहुत बड़ा हेल्प हो जाएगा। और उस फंड की जब भी, भी अपडेट आएगी, मैं आपको अभी ही बोल दे रहा हूँ, जैसे ही डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इस पर्टिकुलर शेयर में आएगी 5G technology के एक्सपेंशन के लिए, उस दिन से ये शेयर मल्टी बैगर बनना स्टार्ट हो जाएगा। ये मैं आप लोगों को अभी बता दे रहा हूँ, आपको जो है ये पॉइंट नोट करके रखना है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे फ्रेंड्स कि हम इसको बाय कब करें अगर ये फ्यूचर में इतना अच्छा मल्टी बैगर बन सकता है तो। जैसे मैंने बोला 16.80 से गिरावट आई थी, तो उसी टाइम पे जो है मैंने जो मेरे दो से तीन वीडियो थे उनमें बोला था कि इस शेयर को जो है बहुत निचले स्तर पे बाय करना है, ये हमें फिर से मौका देगा सेवन, एट, नाइन, टेन या इलेवन रुपीस।
Below 11, 10 to 7 anything would be a good price to buy for long term. तो इस रेंज में जब अगर हमें शेयर मिलता है तो वो लॉन्ग रन के लिए बहुत अच्छा जो है कंसिडर किया जाएगा। तो अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे बोलता हूँ कि वन ईयर का जो लो था इसका 4.55 था, और अगर आपको इस रेंज में कहीं पे भी सिक्स रुपीज़ से लेके सेवन एट नाइन इस प्राइस रेंज में ये शेयर मिलता है तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा प्राइस रहेगा ये, क्योंकि अगर हम इसकी 5G technologies को अगर एस्टेब्लिश होते हुए देखेंगे तो ये शेयर बहुत अच्छे जो है रिटर्न दे सकता है। लास्ट फाइव ईयर में इसका हाई था 74 और उसका जो ऑल टाइम हाई है वो 123 रुपीज़ है, जो कि नियर अबाउट 2015 था। तो फ्रेंड्स ये प्राइस भी क्रॉस हो सकती है अगर Vodafone Idea अच्छे से एस्टेब्लिश होता है तो, लेकिन फिलहाल गिरावट कंटिन्यू रहेगी। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ? क्योंकि Vodafone Idea की अभी भी ग्राउंड रियलिटी वैसी नहीं है जैसी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं चार से पाँच साल बाद या दो तीन साल बाद। तो फिलहाल एक नेगेटिव अपडेट था जहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्या वो नेगेटिव अपडेट है। Jio adds 2.1 million users in November, Bharti Airtel 1.3 million as per TRAI data. तो ट्राई डेटा के हिसाब से जो है इतना जो यूजर्स है वो ऐड हुए हैं जियो में और भारती एयरटेल में। Whereas Vodafone Idea continues to lose customer and its November in November its subscriber base shrank by 1.8 million. तो यही जो चैलेंजेस है फिलहाल मेनली Vodafone Idea के लिए है कि उनका जो सब्सक्राइबर बेस है वो हमें कंटिन्यूसली कम होता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ पे ट्राई का भी दिसंबर का डेटा आना बाकी है और ऐसा गेस लगाया जा रहा है कि Vodafone Idea का दिसंबर वाला जो यूज़र बेस का काउंट रहेगा वो अच्छा आ सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट के डिसीजन के हिसाब से जो है बहुत अच्छा जो है चांस Vodafone Idea को यहाँ पे मिला है और Vodafone Idea ज़रूर कोशिश कर रहा है उनके जो 4G subscribers है उनको जो है अच्छी तरीके की सर्विस प्रोवाइड करने का, और नए भी जो यूज़र्स रहेंगे वो उनकी 4G speed से अगर इम्प्रेस्ड हुए तो डेफिनेटली हमें वो अभी ग्रो होता हुआ दिखाई देगा। तो overall picture friends Vodafone Idea के साथ जितना कुछ बुरा होना था वो हो चुका है। अभी यहाँ से आगे Vodafone Idea को गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छा जो है चांस दिया है, इस टेलीकॉम कंपनी को जो है सर्वाइव किया है एक तरीके से गवर्नमेंट ने। अभी Vodafone Idea का जो काम है वो यही है कि इन्वेस्टमेंट जो है Vodafone Idea में लाना, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, और इस पर्टिकुलर बिजनेस को जो है ग्रो करना उनके कॉम्पिटिटर्स के हिसाब से। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स Vodafone Idea के लिए। अगर फ्रेंड्स आप ये शेयर, आप ये जो पर्टिकुलर वीडियो है ये एंड तक देखते हो बिना स्किप करे, आपको पूरी जानकारी जो है इसी वीडियो में मिल रही है, लॉन्ग रन के लिए भी और शॉर्ट रन के लिए भी। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए जो भी Vodafone Idea का शेयर बाय करना चाहते हैं या इंटरेस्टेड है इस पर्टिकुलर शेयर को लॉन्ग टर्म होल्ड करने के लिए। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video.